तो साथियों, अगर आपका bandhan bank में कोई भी खाता है और आप उसका नाम चेंज करना चाहते हो, गलती से आपका नाम वहाँ पे अपडेट हो गया है, गलत है, आपने कोई ऐसा डॉक्यूमेंट लगा दिया था जिसमें कि आपका नाम गलत था और वही नाम आपके अकाउंट में रजिस्टर्ड हो गया है। लेकिन अब सिचुएशन ये आती है कि भाई आप अपने अकाउंट का नाम चेंज करना चाहते हो तो नाम चेंज कैसे होगा, इसका कंप्लीट प्रोसेस क्या है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, आपको कितने समय में आपका नाम चेंज कर दिया जाएगा, बहुत प्रॉपर तरीके से मैं आज आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले मैं आपसे एक बात कंफर्म कर देना चाहता हूँ कि अगर आप अपने अकाउंट का नाम चेंज करवा रहे हो तो कोई भी एक गवर्नमेंट आईडी के बेसिस पर ही आपका नाम चेंज किया जाएगा, ऐसे ही हवा में अकाउंट आपका नाम चेंज नहीं करेगा। मैं आपको स्पष्ट कर देता हूँ पहले से ही साथियों कि आपको कोई भी एक गवर्नमेंट आईडी लेकर जाना है जिस आईडी पर आपका नाम बिल्कुल सही सही हो, चाहे वो आधार कार्ड हो, चाहे आपका पैन कार्ड हो, चाहे ड्राइविंग लाइसेंस हो, कोई भी आईडी आपके पास होनी चाहिए जिस पर आपका नाम बिल्कुल सही सही हो, जो अपडेट कराना चाहते हो उसी बेसिस पर आपका अकाउंट नेम चेंज होगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। चलिए अब बात करते हैं कि भाई आपको कौन सा फॉर्म फिल करना है, कौन कौन से एक्स्ट्रा में डॉक्यूमेंट लग सकते हैं। तो प्रॉपर तरीके से मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरे आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि बैंक के रिगार्डिंग जितने भी अपडेट्स होते हैं, जितने भी इशूज़ होते हैं, मैं आपको अपने इस चैनल पर देता रहता हूँ। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं।
तो साथियों, अगर आप अपने bandhan bank account का नेम चेंज करना चाहते हो तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको कैसे नाम चेंज करना है, कंप्लीट प्रोसेस क्या है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, कितने समय में हमारे बैंक अकाउंट का नाम चेंज हो जाएगा। आज की वीडियो में हम प्रॉपर बात करने वाले हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कॉन्टेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। सबसे पहले आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना है फ्रेंड, बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल करनी है जो कि आपकी पासबुक में दी गई होगी। ये फॉर्म आपको आपकी बैंक ब्रांच में भी मिल जाएगा और आप चाहो तो उसको गूगल क्रोम ब्राउजर से भी डाउनलोड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप डाउनलोड भी कर सकते हो, उसको प्रिंट करवा सकते हो, उसके बाद फिल करके अपने बैंक ब्रांच में ले जा सकते हो। लेकिन बहुत से लोग क्या करते हैं कि बैंक ब्रांच जाकर ही इस फॉर्म को लेते हैं, वो फिल करते हैं, इसमें भी कोई इशू नहीं है, आप कर सकते हो। चलिए अब हम लोग करते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन को फिल। सबसे पहले जानते हैं कि इसको क्या-क्या इसमें डॉक्यूमेंट लगेंगे, कैसे इसको फिल करना है, कंप्लीट प्रोसेस क्या है। तो यहाँ पे पहले हम इसको फिल करते हैं बेसिक तरीके से। यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा क्या, to the branch head Bandhan bank. साथियों आपको यहाँ पे ब्रांच लिखना है और ब्रांच आपको वही लिखना है प्रॉपर तरीके से जहाँ पे आपका खाता खुला हुआ है। ब्रांच नेम आपको दिया गया होगा आपकी पासबुक में, वो ब्रांच नेम आपको यहाँ पे लिख देना। ब्रांच कोड भी दिया गया होगा, ब्रांच कोड भी आपकी पासबुक में होगा। डेट आपको उसी दिन की फिल करनी है जिस दिन आप ये फॉर्म अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। तो साथियों डेट आपको उसी दिन की फिल करनी है जिस दिन आप ये फॉर्म अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। बहुत से लोग क्या करते हैं कि भाई फॉर्म ले आए, डेट फिल कर दी और उसके बाद उन्होंने दो तीन दिन बाद गए तो अपने बैंक ब्रांच में क्या किया, इस फॉर्म को सबमिट कर दिया और डेट क्या किया वो गलत हो गई। अब क्यों? क्योंकि डेट वो पहले फिल कर चुके थे। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि डेट आपको उसी दिन फिल करनी है जिस दिन आपका ये फॉर्म आप अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। चलिए अब थोड़ा सा नीचे आते हैं। आई ओ वी कस्टमर्स नेम, मतलब ये कि आपकी पासबुक में आपका नाम दिया गया होगा, जिस नाम से आपका खाता खुला हुआ है वही नाम आपको यहाँ पे लिखना है, कोई और नाम बिल्कुल भी नहीं चलेगा। बहुत से लोग क्या करते हैं कि अपने घर का नाम डाल देते हैं, तो भाई आपको घर का नाम नहीं डालना है, आपको नाम वही लिखना है जो कि आपकी पासबुक में दिया गया है। सी I F number भी दिया गया होगा, सी I F I D बहुत प्रॉपर तरीके से आपकी पासबुक में वो आपको अच्छे से यहाँ पे फिल कर लेनी है और दोबारा दोबारा आपको चेक भी करते रहना, कहीं ऐसा ना हो कि मैं कुछ मिस्टेक कर रहा हूँ। आगे आता है अकाउंट नंबर, अकाउंट नंबर भी आपकी पासबुक में दिया गया होगा फ्रेंड। अकाउंट नंबर आपको प्रॉपर तरीके से फिल कर देना है यहाँ पे। चलिए ये तो थी हमारी बेसिक इन्फॉर्मेशन जो हम फिल कर चुके हैं। अब आते हैं अपनी प्रॉब्लम पर। भाई प्रॉब्लम क्या है हमारी, प्रॉब्लम क्या है हमारी, चेंज नेम, सातवें नंबर पे आपको दिख रहा होगा। रीज़न फॉर नेम चेंजिंग, सबसे पहले आपको एक रीज़न लिख देना है कि भाई आप नेम चेंज करना क्यों चाहते हो अपने अकाउंट का, तो या फिर आप यहाँ पे लिख सकते हो my account, my account has wrong name, जो भी है आप अपने अकॉर्डिंग अपना रीज़न यहाँ पे लिख सकते हो। भाई मैंने तो अपना बता दिया है अपने अकॉर्डिंग। आपके अकाउंट का कुछ भी रीज़न हो सकता है जिसके कारण आपके अकाउंट का नेम गलत हो, कुछ भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है सेम हो। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, वही नाम लिखना है जो कि आपके खाते का भी है प्रेजेंट में। एग्जिस्टिंग न्यू नेम आपको लिख देना है जो आपके खाते में नेम पड़ा हुआ है। न्यू अकाउंट नेम आपको वही लिखना है अकाउंट नेम जो कि किसी गवर्नमेंट आईडी में हो। ऐसा ना हो कि आप कुछ भी लिख दो तो वो यहाँ पे अपडेट हो जाएगा, नहीं, कोई एक गवर्नमेंट आईडी में आपका वो नाम प्रॉपर होना चाहिए, तभी जाके आपका नाम चेंज हो पाएगा। मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ। आपको क्या करना है, वही नाम लिखना है, जैसे आप वोटर आईडी हो गई आपकी, हो सकता है वोटर आईडी में सही हो, आधार कार्ड में सही नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, वोटर आईडी में सही होगा, ड्राइविंग लाइसेंस में सही होगा। कोई एक ऐसी आईडी आपके पास होगी जो आपका सही नाम दर्शाती हो, वही नाम आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है और उसी की फ़ोटोकॉपी आपको लगा देनी है उसी डॉक्यूमेंट की। तो प्रॉपर तरीके से आपको नाम लिख देना है। न्यू नेम में लिखना है, ये न्यू नेम में आपको लिखना है नया नाम, जो नाम आप चेंज कराना चाहते हो, और जो नाम पहले से है वो आपको यहाँ पे एग्जिस्टिंग अकाउंट नेम में लिखना है। और please attach the supporting document, आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट भी यहाँ पे क्या करना है, अटैच करना है, जिसमें आपका सही नाम है और जिसके बेसिस पर आप अपना नाम चेंज करवाना चाह रहे हो अपने अकाउंट का, वही डॉक्यूमेंट आपको लगाना है, उसकी फ़ोटोकॉपी इस फॉर्म के साथ आपको लगानी पड़ेगी। चलिए यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा कि हमारी प्रॉब्लम क्या है और उसका सोल्यूशन कैसे है, प्रॉपर तरीके से आप कर चुकी हो। इसके अलावा भी अगर आपके साथ कोई और प्रॉब्लम है तो वो आप सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन दिए गए हैं। अगर आप कुछ अपडेट कराना चाहते हो, कुछ चेंज कराना चाहते हो तो वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको इसके अलावा कुछ नहीं करना है तो आप पीछे आ जाइए। पीछे आने के बाद यहाँ पर डेट दी गई है, डेट आपको उसी दिन की फिल करनी है जिस दिन आप ये फॉर्म अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करो। प्लेस आपको एड्रेस प्रॉपर तरीके से फिल कर देना है। कस्टमर सिग्नेचर आपको यहाँ पे लिख देना है, भाई कस्टमर सिग्नेचर जो भी आपके सिग्नेचर हैं, जो भी आपके खाते में लगे हुए हैं, वही सिग्नेचर आपको लिखना है। कुछ भी नहीं लिखना, मैं आपको बता दे रहा हूँ। बहुत से लोग क्या करते हैं, कुछ भी सिग्नेचर करके निकल जाएंगे यहाँ से, तो भाई आपको ऐसी गलती नहीं करनी है। सिग्नेचर आपको वही करनी है जो कि आपके खाते में लगे हुए हों।
तो यहाँ पे हमारा फॉर्म पूरी तरीके से फिल हो चुका है फ्रेंड। चलिए अब बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट की। डॉक्यूमेंट में क्या क्या लगेगा, इसमें कुछ नहीं लगेगा, जैसे कि मैं आपको बता दिया हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, please attach the supporting document, मतलब ये कि आप किस बेसिस पर अपना नेम चेंज कराना चाह रहे हो, किस डॉक्यूमेंट के बेसिस पर, उसकी फ़ोटोकॉपी आपको यहाँ पे लगा देनी है बहुत प्रॉपर तरीके से। फ़ोटोकॉपी लगाने के बाद आपके आपको बैंक एम्प्लॉय को दे देना है, वो कहना है कि सर मेरा नेम चेंज कर दीजिए, चौबीस घंटे के अंदर आपके अकाउंट का नेम चेंज हो जाएगा। तो मैं ऐसा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.